सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं OnePlus Nord CE 3 device के बारे में और इसके लिए फाइनली इंडिया में एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और गाइस इस अपडेट के अंदर आपको काफी सारे नए फीचर है ना वो देखने को मिल जाते हैं। और अभी जो मैं स्मार्टफोन यूज कर रहा हूँ वो OnePlus Nord CE 3 नहीं है, लेकिन जो मैं आपको फीचर्स बता रहा हूँ ना वो मेरे स्मार्टफोन के अंदर पहले ही आ चुके हैं। तो कंप्लीट इस वीडियो को वॉच करते रहिए, काफी स्पेशल फीचर्स हैं वो इस अपडेट के अंदर ऐड किए गए हैं। और वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपडेट के बारे में। तो अपडेट का वर्जन नंबर आपको मिलता है 14.0.610 और 100 एटीन जीबी आपको अपडेट की टोटल साइज है वो देखने को मिलती है, मतलब कि 1.18 जीबी। तो लगभग आप लोग डेढ़ जीबी इस अपडेट की टोटल साइज है वहां पर मान के चल सकते हो। और इस डेढ़ जीबी साइज के अंदर आपको काफी सारे नए फीचर्स है वो देखने को मिलते हैं। इस अपडेट के अंदर आपको फर्स्ट बड़ा चेंज है ना वो देखने को मिलता है, जो कि इस अपडेट का सबसे बड़ा चेंज लोग है और वो है नया control centre. Finally guys OnePlus की तरफ से काफी लंबे समय के बाद में एक नई डिजाइन है ना वो यहाँ पर रिलीज की गई है कंट्रोल सेंटर के अंदर। और अच्छी बात यह है कि इसके अंदर आपको ब्राइटनेस स्लाइडर है उसकी स्टाइल है ना वो यहाँ पर डिफरेंट देखने को मिलती है। पहले आपको नीचे की साइड देखने को मिलता था और उसकी स्टाइल भी अलग थी, और अब यहाँ पर इसको हॉरिजॉन्टली आप लोग देख सकते हो काफी यहाँ पर अच्छी तरीके से मैनेज किया गया है। साथ ही में आप लोग देख सकते हो इसी के साइड में आप लोगों को वॉल्यूम स्लाइडर है वो मिल जाता है, तो आप लोग अपने कंट्रोल सेंटर से जो वॉल्यूम है ना उसको यहाँ पर इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर पाओगे। नीचे के आपको आइकन्स हैं वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलते हैं, तो इनके अंदर कोई भी यहाँ पर चेंज है ना वो नहीं किया गया है। लेकिन मुझे लगता है हल्की सी जो आपको आइकन की साइज है ना वो थोड़ी यहाँ पर स्मॉल देखने को मिलती है। और वन प्लस की जो ओरिजिनल क्लॉक डिजाइन है वो आपको यहाँ पर कुछ ऐसी देखने को मिलती है। लेकिन इसके अंदर एक चीज है ना वो मुझे अच्छी ये नहीं लगी है कि व्हाइट कलर का जो बैकग्राउंड ब्लर है वो वन प्लस की तरफ से प्रोवाइड किया गया है, जबकि वन प्लस की जो नंबर सीरीज है ना उसके अंदर आपको कुछ इस टाइप का बैकग्राउंड ब्लर इफेक्ट है ना वो देखने को मिलता है, जो कि हमारा कुछ कुछ ऑरेंज कलर का बैकग्राउंड है तो आपको कुछ इसी टाइप का जो ब्लर इफेक्ट है वो कंट्रोल सेंटर के अंदर देखने को मिलता है। जबकि आप लोग अपने OnePlus Nord CE 3 device के अंदर चेक करोगे तो वहां पर आपको ऐसा व्हाइट कलर का जो बैकग्राउंड ब्लर है ना वो यहाँ पर नजर आएगा। तो ये मतलब कि वन प्लस की तरफ से थोड़े डिफरेंसेस है ना वो यहाँ पर क्रिएट किए जाते हैं नोड सीरीज के अंदर और यहाँ पर नंबर सीरीज के अंदर। इस अपडेट के अंदर आपको सेकंड बड़ा चेंज है वो मिलता है कंट्रोल सेंटर के अंदर। तो हाँ, फर्स्ट वाला भी यही है और सेकंड वाला भी यही है। आपको गाइस अपने फोन के अंदर जस्ट एक कोई भी सॉन्ग है वो यहाँ पर प्ले कर लेना है और यहाँ पर उस एप्लीकेशन को क्लोज कर देना है और उसके बाद में आप लोग यहाँ पर चेकआउट करोगे। हाफ कंट्रोल सेंटर का जो लेआउट है ना वो यहाँ पर चेंज हो चुका है, क्योंकि एक म्यूजिक का विजेट है वो यहाँ पर आ चुका है। और जब आप लोग इसको स्वाइप करोगे और कंट्रोल सेंटर को पूरी डिस्प्ले के अंदर एक्सपेंड करोगे तो आप लोग चेकआउट कर पा रहे होंगे। ओवरऑल आपको कंट्रोल सेंटर की जो डिजाइन है ना वो यहाँ पर चेंज देखने को मिलती है, क्योंकि एक नया विजेट है ना वो आ चुका है। इसकी डिजाइन है वो पुराने वाले अपडेट की तरह ही है, इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं है। लेकिन आप लोग देख सकते हो इस प्रकार से इस कंट्रोल सेंटर की डिजाइन है ना वो चेंज हो चुकी है। तो अगर आपको अपने कंट्रोल सेंटर को वापस से पहले की तरह करना है तो सिंपली उस सॉन्ग को पॉज कर देना है और रिसेंट से उस एप्लीकेशन को रिमूव कर देना है। बाद में आप लोग चेकआउट कर सकते हो आपका कंट्रोल सेंटर है वो वापस से पहले की तरह यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। और गाइस जो नेक्स्ट चेंज है वो आपको मिलेगा ऐप ड्रॉवर के अंदर। फाइनली ऐप ड्रॉवर का जो लेआउट है ना वो आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। काफी अच्छी तरीके से यहाँ पर वन प्लस की तरफ से मैनेज किया गया है। अभी आप लोग बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर कि आपके फोन के अंदर व्हाइट कलर का बैकग्राउंड ब्लर इफेक्ट है वो यहाँ पर मिला है, या फिर ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं ना ओरिजिनल बैकग्राउंड ब्लर इफेक्ट है वो कुछ ऐसा देखने को मिलता है। तो कौन सा आपके फोन के अंदर आया है बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। और नेक्स्ट चेंज है वो भी आपको इसी ऐप ड्रॉवर के अंदर मिलेगा। सिंपली आपको अपने फोन के अंदर हिडन एप्लीकेशन को एक्सेस करना है ना तो उसका एक नया लेआउट है वो आ चुका है। आपको किसी भी एप्लीकेशन से इस प्रकार से स्वाइप कर देना है तो ये वाला एक लेआउट आ जाएगा और आप लोगों को बस जो नंबर्स आपने लगा रखे हैं वो लगा देने हैं। किसी भी एप्लीकेशन को आप लोग यहीं से हाइड कर सकते हो और बैक आके चेक करोगे ना, जैसे कि अमेजोन एप्लीकेशन को मैंने हाइड कर दिया है तो कोई भी यहाँ पर आपको एप्लीकेशन है वो यहाँ पर शो नहीं करेगी। वापस से आपको सेम उसी टाइप का जो लेआउट है उसको ओपन करना होगा और उस एप्लीकेशन को आप लोग डायरेक्ट यहीं से एक्सेस कर सकते हो या फिर इसको अनहाइड करके अब आप लोग चेकआउट कर सकते हो अमेजोन एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आ चुकी है। तो ये एक नया लेआउट आ चुका है जो कि आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर है गाइस वो आपको मिलेगा आपके सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर आने के बाद में सिंपली आपको स्पेशल फीचर्स के अंदर आ जाना है। थोड़ा आप लोग नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो आपको गेस्चर्स एंड मोशन का एक ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा। ये वाला ऑप्शन में भी इस अपडेट के अंदर या फिर इससे पहले आ चुका है, turn on off torch with volume button. तो इस ऑप्शन को सिंपली आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में आप लोग चेक कर सकते हो आपका फोन ऑफ है ना, आपको ऑन करने की जरूरत नहीं है। सिंपली वॉल्यूम डाउन बटन है, इस पे आपको प्रेस करके रखना है और आपकी टॉर्च है ना वो यहाँ पर ऑन हो चुकी है। और टॉर्च को आपको ऑफ करना है तो सिंपली आपको अपने फोन को ऑन कर देना है और टॉर्च है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर ऑफ हो जाएगी। और जो नेक्स्ट चेंज है इस अपडेट के अंदर वो आपको मिलेगा आपकी लॉक स्क्रीन के अंदर। लॉक स्क्रीन का जो लेआउट है ना वो आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। आगे मैं आपको बता दूंगा ये वॉलपेपर आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हो और ये वाला भी। लेकिन जो चेंज आपको मिला है वो मिला है इस नई क्लॉक डिजाइन के अंदर। फाइनली वन प्लस की तरफ से एक नई क्लॉक डिजाइन है वो यहाँ पर ऐड की गई है इस अपडेट के अंदर, जो कि आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है। तो आप लोग बता सकते हो आपके फोन के अंदर ये वाला वॉलपेपर या फिर किसी भी वॉलपेपर को अप्लाई करने के बाद में क्लॉक स्टाइल है ना वो यहाँ पर कैसी नजर आ रही है। वॉलपेपर गाइज आपको यहाँ पर डाउनलोड करने हैं कुछ इसी टाइप के सेम वॉलपेपर। तो सिंपली आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और आपने अगर हमारा वन प्लस का टेलीग्राम चैनल ओपन करके रखा है तो इसी के बायो में मैंने आपके साथ में सहेज वॉलपेपर टेलीग्राम चैनल की लिंक है वहां पर अटैच की हुई है, या फिर आप लोग डायरेक्टली सहेज वॉलपेपर टेलीग्राम पे सर्च करके इस टेलीग्राम चैनल को एक्सेस कर सकते हो और आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप के काफी अच्छे प्रीमियम क्वालिटी के जो वॉलपेपर्स हैं वो मिल जाएंगे, जो कि मैंने लॉक स्क्रीन के अंदर लगा रखा है, वो आप लोग देख सकते हो। ये मैंने आपके साथ में शेयर किया हुआ है। तो आइए और यहाँ पर इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। बाकी टेलीग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर ही लिया है तो आप लोग हमारा वन प्लस का OxygenOS update का टेलीग्राम चैनल है उसको भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। लास्ट इस अपडेट के अंदर आपको चेंज मिलता है जून मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट, जो कि आप लोग देख सकते हो। वन प्लस की तरफ से भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। वैसे मैंने पोस्ट है ना वो आपके साथ में अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दिया है, जहां पर सभी चेंजेस है ना वो आप लोग देख सकते हो। फर्स्ट वाला चेंज ये है कि आप लोग अपने फोन के अंदर जो कंट्रोल सेंटर है वहीं से वॉल्यूम है उसको एक्सेस कर सकते हो। और जो सेकंड चेंज मैंने आपको बता दिया है कि आपकी ये जो क्लॉक स्टाइल है वो यहाँ पर चेंज हो चुकी है लॉक स्क्रीन के अंदर। और एक और चेंज है ना वो आपको मिलता है गाइस, वो ये है कि किसी भी एक एप्लीकेशन को आपको सिंपली यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो है ना उसके अंदर यहाँ पर कर देना है। अभी इसकी जो साइज है ना वो आप लोग पहले ऐसे यहाँ पर इंक्रीज करते थे, लेकिन अब आपको एक नया लेआउट है वो मिलता है। आप लोग ये जो कॉर्नर की जो साइज है ना, ये जो कॉर्नर्स हैं यहाँ से आप लोग इसकी साइज इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर सकते हो और ये चीज आप लोग लेफ्ट और राइट कॉर्नर दोनों से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। साथ ही में इसको रिमूव करने का भी एक नया मेथड है वो आ चुका है। सिंपली आपको इसके होम बटन पे प्रेस करके रखना है और इस प्रकार से आपको इसको यहाँ पर रिमूव कर देना है। तो ये कुछ नए फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं फ्लोटिंग विंडो के अंदर, जो कि आप लोग यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस लगभग सभी फीचर्स जो कि आपको इस अपडेट के अंदर मिले हैं सभी मैंने आपको बता दिए हैं। तो वीडियो आपको ये अच्छी लगी तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे कोई बड़ा अपडेट है वो यहाँ पर रिलीज होता है तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।